सो हेलो स्टूडेंट, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट एंड मोस्ट मतलब मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आपने CA FOUNDATION का एग्ज़ाम फॉर्म अगर भर चुके हैं और आपके एग्ज़ाम फॉर्म पे अगर फ़ोटो आपका शो नहीं कर रहा है तो आपको एक उस फॉर्म का पीडीएफ जनरेट करके प्रिंट आउट लेके उस फॉर्म को भर के स्टैंप लेके सिग्नेचर लेके ICAI ऑफिस में भेजना पड़ेगा उस फॉर्म को। तो कैसे भेजना है इस वीडियो में आपके पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सो, आपको पहले तो मैं बता दूं, स्टूडेंट वाले सेक्शन पे आना है, ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे, यहाँ पे स्टूडेंट के सेक्शन पे क्लिक करना है। मैं ये बता रहा हूँ स्टूडेंट, उस एग्जामिनेशन उस फॉर्म को कैसे आप पहले डाउनलोड करेंगे। आपने एग्ज़ाम फॉर्म भरा होगा तो भी आप वहाँ से भी डाउनलोड कर लिए होंगे, मगर ढेर सारे स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि सर मैंने एक बार अगर डाउनलोड नहीं कर पाया तो फिर हो पाएगा डाउनलोड? हो जाएगा, कोई बात नहीं, कोई इशू नहीं होता उससे इस वीडियो में। और हाँ स्टूडेंट, अगर अभी तक आप चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ज्वाइन करना ना भूलें चैनल को। अगर आपको कोई डाउट होता है तो इंस्टाग्राम पे मुझे पर्सनल मैसेज भेज सकते हैं। जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे पर्सनल मैसेज भेजा, सर वेटेज बताइए, सर सब्जेक्ट कितने हैं, सर इस एग्ज़ाम फॉर्म को कैसे भरना है, सब कोई भी क्वेरी हो मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। बट अब आपको क्या करना है, लॉगिन वाला सेक्शन दिख रहा है, यहाँ पे लॉगिन कर देना है। एक स्टूडेंट का मेरे पास है, मैं लॉगिन करके दिखाता हूँ आपको। और हाँ स्टूडेंट, ये वीडियो आप CA FOUNDATION DECEMBER 2021 वाले स्टूडेंट है या फिर 22, कभी भी एनी टाइम 22, 23, 24, कभी भी कभी भी आप ये वीडियो देख रहे हैं, आपको सेम ट्रिक यूज करना है, कुछ अलग नहीं करना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जब आपको दिख रहा होगा, एक second student, wait a second, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा student apply online for foundation के नीचे डाउनलोड पीडीएफ। इस पीडीएफ को आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे स्टूडेंट, फेल जनरेट, ये पीडीएफ स्टूडेंट जैसे ही आप डाउनलोड कर लेंगे, जिस स्टूडेंट का मैं आपको बता दे रहा हूँ पहले ही, जिस भी स्टूडेंट का फ़ोटो शो कर रहा है, फ़ोटो सिग्नेचर आपका शो कर रहा है, तो आपको ये फॉर्म भेजना नहीं पड़ेगा ICAI ऑफिस में। अब ढेर सारे स्टूडेंट का डाउट है कि सर इसको मैं ICAI ऑफिस में जाके सबमिट कर सकता हूँ, तो आप सबमिट भी कर सकते हैं और सेंड भी कर सकते हैं। तो सेंड करना बेटर है, आपको खाली 50 से 60 रुपये के चार्जेस लगेंगे, वो भी पोस्ट ऑफिस वाले आपसे 50 रुपये के चार्जेस लेंगे। वीडियो में मैं आपको फुल डिटेल में बता रहा हूँ स्टूडेंट के वीडियो में कैसे फॉर्म भरना है, आपको कैसे इस फॉर्म पे सिग्नेचर कहाँ करना है, क्या कैसे करना है, सब आपका डाउट सॉल्व हो जाएगा यहाँ पे। तो आपको पहले तो अगर जिस भी स्टूडेंट का फ़ोटो यहाँ पे लगा है, शो कर रहा है, सिग्नेचर शो कर रहा है, तो उस स्टूडेंट को ICAI ऑफिस में इस एप्लीकेशन को, इस पीडीएफ को भेजने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। और जो स्टूडेंट का शो नहीं करता है फ़ोटो सिग्नेचर, तो वो स्टूडेंट को फ़ोटो लगा के अपना सिग्नेचर करके ICAI भवन में भेजना पड़ेगा। चलिए स्टूडेंट अब वीडियो स्टार्ट करते हैं कि क्या प्रोसेस है भेजने का। आपको एक उस वीडियो में आपको टोटल आगे थोड़े से दो सेकंड तीन सेकंड के बाद आपको फुल डिटेल में बताएगा कैसे भेजना है इस पीडीएफ को, इस प्रिंट आउट को। आप प्रिंट आउट निकाल के इसको कैसे भेजेंगे सर ICAI ऑफिस में। सो चलिए स्टूडेंट वीडियो स्टार्ट करते हैं आगे का प्रोसेस के लिए। सो स्टूडेंट आप देख सकती है आपका एग्ज़ाम फॉर्म जो आपने एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप किया था, तो आपने पेमेंट करने के बाद ये पीडीएफ जनरेट हुआ था, इसको आपने डाउनलोड किया। जिस स्टूडेंट का, जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि यहाँ पे और यहाँ पे फ़ोटो नहीं शो हो रहा है एग्ज़ाम में, मीन्स इस फॉर्म पे, तो आपको क्या करना है, इसको SPEED POST करना है ICAI भवन में। रीज़न बताता हूँ कि SPEED POST क्यों करना है। अगर आप SPEED POST नहीं करेंगे अपना यहाँ पे दोनों फ़ोटो लगा के, तो आपको ICAI एडमिट कार्ड पे फ़ोटो नहीं मेंशन करेगा, और फ़ोटो नहीं मेंशन किया तो आप एग्ज़ाम देने के लिए एप्लीकेबल भी नहीं हो सकते। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है अपना एक फ़ोटो लगाना पड़ेगा three point five into four point five का, और यहाँ पे एक लगाना पड़ेगा four point five into sorry three point five into four point five, दोनों सेम साइज़ का फ़ोटो लगाना है। फ़ोटो लगाने के बाद स्टूडेंट क्या देख सकते हैं, मैं आपको अच्छे से बताता हूँ क्या भरना है। यहाँ पे डेट आपको यहाँ पे देख सकते हैं आप, डेट लिखा है, यहाँ पे डेट लिखना है, यहाँ पे कैंडिडेट साइन, यहाँ मंजे मतलब आपका साइन एक होना चाहिए, फिर यहाँ पे पेरेंट्स की साइन या फिर आपके गार्डियन, आपके मदर हो सकते हैं, आपके फादर हो सकते हैं, तो यहाँ पे उनका एक साइन होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए। जैसे कि ये स्टूडेंट के पेरेंट्स का सिग्नेचर है, कैंडिडेट का स्टूडेंट है, सॉरी कैंडिडेट का सिग्नेचर है। यहाँ पे आपको एक फ़ोटो लगाना है आपका, यहाँ पे आपका एक फ़ोटो लगाना है, और इस फ़ोटो पे स्टूडेंट क्या करना है, आपको क्रॉस साइन करना है। सो स्टूडेंट आप यहाँ पे जब फ़ोटो लगाएंगे तो आपको इस फ़ोटो पे यहाँ पे आपको क्रॉस साइन करना पड़ेगा। जैसे कि स्टूडेंट मान लो कि मैं एक साइन करता हूँ, कुछ भी सेम टू सेम वैसे ही साइन करने की कोशिश करता हूँ, तो यहाँ पे आपको ऐसी ही आधा साइन आपका कहाँ पे होगा, पेपर पे होगा यहाँ पे। और यहाँ पे जब आप अपना फ़ोटो लगाएंगे तो फ़ोटो के ऊपर आधा साइन होना चाहिए। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आएगा कि सर फ़ोटो कैसा रखे, ब्लैक एंड वाइट रखे, बैकग्राउंड वाइट रखे, ब्लू रखे या क्या रखे। आप बैकग्राउंड कुछ भी रख सकते हो, वाइट रखेंगे तो अच्छा रहेगा, वाइट रख दीजिए। यहाँ पे भी एक फ़ोटो लगाना है, यहाँ के फ़ोटो पे साइन नहीं करना आपको, खाली यहीं पे साइन करना है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जब आप डिक्लेरेशन फॉर्म भरवाए थे स्टूडेंट तो यहाँ पे डेट लिखा है, यहाँ पे जिस डेट पे आप SPEED POST करेंगे वो डेट लिख दीजिए और यहाँ पे प्लेस लिख दीजिए। आप जिस प्लेस से भी विजिट करते हैं, लाइक मुंबई से है, कोलकाता से है, बेंगलोर से है, चेन्नई से है, इंडिया के किसी भी प्लेस से, या फिर आउटसाइडर स्टूडेंट है तो भी। अब यहाँ पे क्या जो एक signature of membership of ICAI, ICAI का एक सिग्नेचर होगा मेंबर्स के, हेड एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के या फिर गैजेटेड ऑफिसर के। इसके ऊपर भी मैंने स्टूडेंट दो तीन वीडियो बना दिया है। तो आपको एक सिग्नेचर लेना पड़ेगा मेंबर्स का, ICAI मेंबर्स रहा तो भी चलेगा, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट यानी किसी यूनिवर्सिटी के प्रोफेस ये प्रिंसिपल है तो भी चलेगा, और गैजेटेड ऑफिसर, नोटरी वाले हो गए, लॉयर्स हो गए, इनका भी एक सिग्नेचर चलेगा। अब यहाँ पे टेलीफोन नंबर उनका और एक स्टैंप लेना ना भूले स्टूडेंट। यहाँ पे आप एक स्टैंप ले सकते हैं, उनको बोलिए अगर वो प्रोवाइड करते हैं तो वहाँ पे एक उनका स्टैंप ले ले जिस पे डेट मेंशन रहता है। वैसे अगर नहीं मिला तो कोई ऑप्शन, ऑप्शन है यहाँ पे, ऑप्शनल है, बट अगर मिल जाए तो बहुत बेनिफिट है। तो यहाँ पे एक स्टैंप ले ले। अब चलिए मैं अब बताता हूँ आपको कि इस फॉर्म को आपको ICAI ऑफिस में कैसे भेजना है। ढेर सारे स्टूडेंट का एक क्वेश्चन है कि सर ये फॉर्म चलो हम भर दिया, अब इसको हम ICAI भवन में कैसे भेजें, क्या हम जाके नियरेस्ट ICAI ऑफिस में सबमिट करें इसको जाके? नो स्टूडेंट, आपको सबमिट नहीं करना है, इसको दिल्ली में भेजना है आपको। तो इसको कैसे भेजेंगे इस वीडियो में आप पूरा जान जाएंगे। सो स्टूडेंट आपको क्या करना है, ये लिफाफा आपको दस रुपये का मिलेगा। आप सोचेंगे सर ये खरी-, ये हमको डाउनलोड कर लिए हैं, इसको हम भर चुके हैं, सिग्नेचर ले लिया आप, सब हो गया आपका, रेडी हो गया ये। तो आपको क्या करना है, ये लिफाफा जो आपको ये लिफाफा दिख रहा है, ये दस रुपये का आप खरीदेंगे और ख़रीदने के बाद इस लिफाफे में इसको डाल के ICAI ऑफिस में SPEED POST करना है स्टूडेंट। मत कर, कर दिया। सो स्टूडेंट आप देख सकते हैं इसको कैसे भेजना है। तो ये फॉर्म जो आप भर चुके हैं, सील उल ले चुके हैं, आप सिग्नेचर ले चुके हैं यहाँ पे। तो ये जो दस रुपये का आपने SPEED POST के लिए फॉर्म लिफाफा ख़रीदा है, ये लिफाफा इतना ही ए फोर साइज़ का है, आपको ख़रीदना कंपलसरी, क्योंकि आप सोचेंगे कि सर ऐसे फोल्ड करके मैं भेज दूँ या ऑफिस में, तो ICAI ऑफिस में तो बिल्कुल नहीं चलेगा। आपको इतना बड़ा फॉर्म SPEED POST करने के लिए स्टूडेंट पूरा, यानी कि इसमें ऐसे आना चाहिए। एक सेकेंड में आपको दिखा देता हूँ, लाइव है डेमो स्टूडेंट। चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। एक सेकेंड हाँ स्टूडेंट, कुछ इस तरह इसमें जाना चाहिए फॉर्म। और उसके बाद अच्छे से इस पर ग्लू लगा के ऐसे पैक कर दीजिए। और हाँ, इसको ऐसे पैक कर दीजिए। एक बात और बताता हूँ मैं आपको, मेन चीज़ ढेर सारे स्टूडेंट भूल जाते हैं कि इस फॉर्म पे यहाँ पे स्टूडेंट सिग्नेचर ले, अपना फ़ोटो लगाने के बाद सिग्नेचर करना भूल जाते हैं। बहुत बड़ी गलती, अगर आप सिग्नेचर नहीं लेंगे तो बहुत इशू होने के चांसेस होते हैं। तो ऐसे इसमें आपको पैक करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया अभी। इस पर ग्लू लगाना है, चिपका देना है इसे। अब मैं बताता हूँ आईसी ऑफिस में भेजने का क्या क्या तरीका है, क्या इसमें कैसे भेजेंगे। तो यहाँ पे आप बड़े अक्षर में SPEED POST लिख दीजिए, क्योंकि जब आप SPEED POST करने जाएंगे तो यहाँ पे लिखा होना चाहिए SPEED POST। और आप जब नियरेस्ट अपने ऑफिस में जाना है, जहाँ लेटर सबमिट करते हैं, लेटर भेजते हैं बाहर, वहाँ पे SPEED POST करना रहेगा आपको। तो ऐसे उनको बोलना सर SPEED POST करना है। SPEED POST का आपको फिफ्टी रुपीज़ से लेके हंड्रेड रुपीज़ के अंदर चार्जेस लगेगा। SPEED POST इसलिए करते हैं स्टूडेंट हम कि ये फॉर्म बहुत जल्द, आज अगर आप SPEED POST करेंगे तो कल परसों तक आईसी ऑफिस यानी दिल्ली पहुंच जाएगा, और आप इंडिया के किसी भी कोने से हो तो भी पहुंच जाएगा एक दो दिन में आपका। अब आप SPEED POST लिखेंगे तो जो फ्रंट पेज रहेगा, यहाँ से जहाँ से आप डाले रहेंगे अपना पीडीएफ से जनरेट किया हुआ जो डिक्ले ये डिक्लेरेशन फॉर्म की जरा इस, इस, ये फॉर्म जो आपने डाउनलोड किया था, फॉर्म भरा था, अंदर भरे तो फ्रंट पेज उसका स्टूडेंट, ये साइड का जो, एक सेकेंड, इस साइड का जो फ्रंट साइज जो होता है वहाँ पे आपको बड़े अक्षर में फॉर्म लिखना है। फ्रॉम क्या आप आपके तरफ से भेज रहे हैं, यहाँ पे आपका देख लीजिए नेम लिखा है, तो नेम के जगह पे आपको क्या नेम लिखना है मैं बता देता हूँ, ध्यान दीजिए। आपने जो एग्ज़ाम फॉर्म में एग्ज़ाम भरा है, जो स्टूडेंट ने एग्ज़ाम भरा है वही नाम होना चाहिए, कोई और नहीं कि मेरे को सर घर पे तो राजू बुलाते हैं और एग्ज़ाम पे जब मैं एग्ज़ाम देने जाता हूँ सर मुझे अलग नाम से बोलते हैं, तो नहीं, जो नाम आपका एग्ज़ाम फॉर्म में लिखा है एडमिट कार्ड पे, एडमिट कार्ड पे या फिर जो एग्ज़ाम फॉर्म पे आपने एग्ज़ाम भरा है जो नाम से, वही नाम पूरा होना चाहिए आपका। अब सेकेंड, registration नंबर। अब registration नंबर सर, तो registration नंबर के लिए आप देख सकते हैं जब एग्ज़ाम फॉर्म भरेंगे वहीं पे W R O S R O, जिसी आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वहाँ पे अलग-अलग हो सकता है, W R O S R O ऐसा करके। और से थर्ड स्टेप बारकोड नंबर, ये लिखना ना भूले, बारकोड नंबर। तो आप अपना बारकोड नंबर लिख दीजिए। ये जब आप पीडीएफ जनरेट किए होंगे तो यहाँ से एक बारकोड जनरेट होता है, देख सकते हैं बारकोड। ये बारकोड के इधर जो नंबर लिखा है स्टूडेंट, यही नंबर आपको लिखना है यहाँ पे बारकोड नंबर के जगह पे।
और हमारा फोर्थ स्टेप है कॉन्टैक्ट नंबर। आप अपना वो नंबर लिखिए जो आपने एग्ज़ाम फॉर्म भरे हैं और वहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन किए हैं, वही कॉन्टैक्ट नंबर लिखें। फिर आप अपना अच्छे से एड्रेस लिखिए, जो एड्रेस आपने एग्ज़ाम के टाइम पे एग्ज़ाम फॉर्म पे मेंशन किया था। आप और एक चीज़ बढ़ा सकते हैं अगर आपको बढ़ाना है, आधार कार्ड नंबर आप लिख दीजिए। आधार कार्ड नंबर, आप अपना आधार कार्ड नंबर लिख के इस साइड का तब हो जाएगा। मैं फिर से बता रहा हूँ स्टूडेंट, इसमें आपको थोड़ा भी मिस्टेक नहीं करना है, सेम टू सेम ऐसा लिख दीजिए आप। ये आधार कार्ड नंबर मैंने एक्स्ट्रा बताया है स्टूडेंट, अगर आप चाहो तो आधार कार्ड नंबर लिखो, नहीं चाहते तो भी नहीं, नहीं लिखो, बिकॉज अब registration नंबर से आपका सब हो जाएगा। क्योंकि registration नंबर, बारकोड नंबर अगर आप लिखते, आपने एक चीज़ गेस किया होगा, जब एग्ज़ाम फॉर्म भरा तो वहाँ पे आप जब अपना जैसे registration नंबर डाला वैसे आपका आधार डिटेल वहाँ पे आ गया। सो स्टूडेंट ये फ्रंट हो गया। अब आइए बैक साइड पे क्या लिखना है, फ्रॉम, आपने फ्रॉम का हुआ आप टू पे लिखना, आपको ये ध्यान से देख लीजिए, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका पहले। अगर आपको कोई क्वेरी होती है इंस्टाग्राम पे मुझे पर्सनल मैसेज कीजिए, grow knowledge इंस्टाग्राम की आईडी है। अब देखिए यहाँ पे आपको सब्जेक्ट से रिलेटेड सब्जेक्ट लिखना है, एग्ज़ाम एप्लीकेशन फॉर्म, अब किस चीज़ के लिए, फाउंडेशन दिसंबर 2021। आप यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिए, मैंने यहाँ से लिखा है तो यहाँ पे प्रॉपर नहीं आ पाया, तो आप यहाँ से लिखिए। अब आपको यहाँ पे लिखना है टू, जिसको भेज रहे हैं। आपने लेटर लिखा होगा बीसीआर में, जो बिजनेस करस्पॉन्डिंग रिपोर्टिंग, आपने बहुत लेटर लिखा है, तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, लेटर लिखना है, यही एड्रेस पे भेजना है आपको। The additional secretary exam, the institute of chartered accountant of India, ICAI Bhawan, Indra Prasad Marg, New Delhi, code है double one triple zero two. इस एड्रेस पे आपको अपना फॉर्म सबमिट करना है। तो उसके लिए अब बता रहा हूँ, आई होप कि आपने सब देख लिया, आपके सारे क्वेरी सॉल्व हो गए होंगे। जो स्टूडेंट CA foundation फेल हुए हैं वो स्टूडेंट को भी भेजना है, और जो स्टूडेंट CA foundation में अब दिसंबर 2021 का एग्ज़ाम देने के लिए एप्लीकेबल हो रहे हैं वो स्टूडेंट को भी ये एग्ज़ाम फॉर्म इसी तरह करके, अब जो एक सेकेंड स्टूडेंट जो फाउंडेशन जुलाई वाले स्टूडेंट थे उनका फ़ोटो का इशू बिल्कुल नहीं होगा, उनको ऑप्शनल है। अगर किसी स्टूडेंट का इशू होता है तो उसको भेजना पड़ेगा। वो स्टूडेंट जो मान लो कि ऑप्ट आउट किया होगा जुलाई 2021 का एग्ज़ाम, तो उसको सबमिट करना पड़ेगा।
I hope student आपके सारे डाउट एंड क्वेरीज सॉल्व हो गए होंगे। अगर अभी भी आपको थोड़ी भी क्वेरी है तो प्लीज़ इंस्टाग्राम पे मुझे पर्सनल मैसेज करके अपने डाउट सॉल्व कर लीजिए। अगर अभी तक आपने डिक्लेरेशन फॉर्म नहीं भरा है, एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरा है, या फिर एग्ज़ाम फॉर्म के लिए आपको पता नहीं है कि कैसे भरना है, तो आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे पर्सनल मैसेज कीजिए। मैं एक वो स्टूडेंट, किसी भी एक स्टूडेंट का एग्ज़ाम फॉर्म भरूंगा जो मुझे पर्सनल मैसेज करेगा और उसको एग्ज़ाम फॉर्म भरना नहीं आता है तो मैं उसका एग्ज़ाम फॉर्म मैं खुद भर के दूंगा यहाँ से। सो वीडियो यहीं ख़त्म होता है स्टूडेंट, और आप अभी तक चैनल पर नए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जास्ती से जास्ती शेयर कीजिए अपने उन स्टूडेंट, उन फ्रेंड्स को। अगर आपके कोई स्टूडेंट है या फिर आपके कोई कलीग है तो उनको शेयर करना ना भूलें, because of आपका एक शेयर उनको बहुत हेल्पफुल होगा।